दोस्तों क्या आपके भी मोबाइल फ़ोन के अंदर, आपके मोबाइल फ़ोन के अंदर आपको यहाँ पे नेविगेशन में कुछ इस तरह सा एक आइकन देखने को मिलता है, एक यहाँ पे आपको बंदा देखने को मिल जाता है, एक आदमी जैसा आपको आइकन देखने को मिलता है और आप यहाँ पे सोचते हो यार कि ये हमारे मोबाइल फ़ोन के अंदर कैसे इनेबल हो गया है और इसे अगर आप बंद करना चाहते हैं तो कैसे आप बंद कर सकते हैं। जैसे हम आपको यहाँ पे बताते हैं, आप भी सोचते होंगे कि यार कैसा ये आदमी है या कैसा ये बंदा है, यार यहाँ पे हमारा इनेबल हो गया है। और अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो हो सकता है कि आपका कोई दूसरा सेटिंग इनेबल हो गया हो या आपको यहाँ पे एक्सेसिबिलिटी ही सेटिंग इनेबल होता है, तो आप इसे कैसे बंद कर सकते हैं और कैसे आपके नेविगेशन में आपको देखने को नहीं मिलेगा ये बंदा आपको, तो कैसे आप इसे बंद करेंगे, इसके लिए आपको ये वीडियो थोड़ा ध्यान से और पूरा वीडियो आपको देखना पड़ेगा। तो चलो दोस्तों आज का वीडियो करते हैं स्टार्ट। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हमारी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो पूरा देखेंगे तभी आपको पता चलेगा। तो चलो दोस्तों अब आपको करना क्या है, आपको अपने मोबाइल फोन के अंदर अपना सेटिंग ओपन करना है। जैसे आप सेटिंग करें, ओपन करेंगे तो आपको अपने मोबाइल फोन के अंदर एक्सेसिबिलिटी सेटिंग आपको देखना है, उसी से आपके ये मोबाइल फोन के अंदर आपका home screen पे और नेविगेशन में आपका ये इनेबल होता है। तो आपको अपने मोबाइल फोन के अंदर आपको एक्सेसिबिलिटी यहाँ पे देखना है। हमारे पास Samsung का फोन है तो यहाँ पे हम देखते हैं हमारा ये है एक्सेसिबिलिटी सेटिंग, तो इसे हम ओपन करते हैं। जैसे आप इस सेटिंग को आप यहाँ पे ओपन करेंगे तो अब आपको यहाँ पे करना क्या है, नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पे मिल जाएगा आपको एक एडवांस फीचर के नाम से सेटिंग, एक एडवांस सेटिंग, तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एक सेटिंग और देखने को मिलेगा, accessibility button. तो ये एक बटन होता है, आप समझ लीजिए ये आपका एक बटन होता है और इस बटन को आपने इनेबल कर दिया है अपने एक्सेसिबिलिटी सेटिंग से। तो आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको accessibility button सेटिंग पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको वही सेटिंग यहाँ पे देखने को मिलेगा। अगर आप इस पे यहाँ पे डिसेबल कर देंगे तो अब आपके मोबाइल फोन के अंदर यहाँ पे आपको एक्सेसिबिलिटी का आइकन यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा, एक्सेसिबिलिटी का बटन देखने को नहीं मिलेगा। जिसे आप बंदा कहते हैं वो एक एक्सेसिबिलिटी का बटन होता है। तो अगर आप यहाँ पे किसी पे भी आप एक बार यहाँ पे टाइप कर देंगे तो यहाँ पे आपका यही बंदा यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। अगर यहाँ पे आप किसी पे टाइप है आपका पहले से तो आपको उस पे एक बार टाइप करना है और आपका डिसेबल हो जाएगा, आपको देखने को मिलेगा ये हमारा इनेबल हो गया और हमारा यहाँ पे बंदा देखने को मिल चुका है, यानी कि बटन देखने को मिल चुके हैं। अगर आप इस पर एक बार और क्लिक करेंगे आपका डिसेबल हो जाएगा और आपका यहाँ से बंदा गायब हो जाएगा। तो ऐसे आप अपने इस सेटिंग को और इस बंदे को आप हटा सकते हैं अपने मोबाइल फोन के home screen के नेविगेशन बटन की बगल से। और मैं आपको बता देता हूं, अगर आप इस सेटिंग को यहां पे इनेबल करते हैं तो अपने एक्सेसिबिलिटी सेटिंग को आप शॉर्टकट तरीके से इनेबल कर सकते हैं। अगर आप इस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे देखने को मिलेगा एक्सेसिबिलिटी टॉक बैक हो गया, मैग्निफिकेशन हो गया, यहाँ पे आपको कलर इन्वर्जन हो गया, कलर करेक्शन हो गया, यहाँ पे बहुत सारे आपका सेटिंग मिल जाता है। अगर आप इन्हें इनेबल करना चाहते हैं और उसके बाद यहाँ से आपके सामने इस तरह का आइकन आएगा, फिर आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप जो सेटिंग इनेबल करेंगे वही सेटिंग आपका यहाँ पे काम करेगा। तो आप शॉर्टकट तरीके से अपना एक्सेसिबिलिटी सेटिंग भी इनेबल कर सकते हैं इस तरह से। तो अब मैं आशा करूंगा आज आपको पता चल गया होगा कि आखिरकार आप अपने मोबाइल फोन के अंदर एक्सेसिबिलिटी का जो आपको एक बंदा देखने को मिलता है उसे आप कैसे बंद कर सकते हैं, कैसे आप हटा सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।